जय हिंद viewers, air force ex group के एस्पिरेंट्स के लिए एक बहुत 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 बढ़िया खबर, इंतजार खत्म हुआ। भारतीय वायुसेना selection centre, airman selection centre ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है, जहां वो स्टेट वाइज रैली भर्तियां निकाल रहा है। अपने उत्तर प्रदेश में ये रैली भर्ती की डेट्स अनाउंस हो गई हैं। उस डेट्स से बेसिक मतलब क्या है, जिस दिन रैली भर्ती होगी <clears throat> उस दिन सारे एक्स ग्रुप एस्पिरेंट्स जो भारतीय वायुसेना में एक्स ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं वो वो रैली भर्ती देखने जा सकते हैं। उस रैली भर्ती वाले दिन उनका रिटन, उनका physical fitness training, adaptability test one, adaptability test two, चारों प्रोसेस सारा का सारा फेज वन, फेज टू एक ही दिन में खत्म हो जाएगा। व्यूअर्स, भारतीय वायुसेना ने यह बहुत बड़ा फैसला लिया है। रीजन ये था कि एयरफोर्स एक्स ग्रुप की वैकेंसी डिले हो रही थी, तो क्यों उस डिले को ज्यादा एक्सपैंड ना करते हुए एयरफोर्स एक्स ग्रुप ने ये अपॉर्चुनिटी निकाली है, जहां पे ग्रुप एक्स के कैंडिडेट्स एक्सेप्ट एजुकेशन ट्रेड, सारे ग्रुप एक्स के कैंडिडेट्स वो थ्री ए एस सी चकेरी कानपुर में रिपोर्ट करेंगे। जो डेट्स निकाली गई हैं वो पहला डेट निकाली है 10 दिसंबर से 13 दिसंबर, जहां पे physical fitness training, written test, adaptability test one, adaptability test two होगा। 14 दिसंबर को रिजर्व डे माना है। 15 दिसंबर से 18 दिसंबर फिर दूसरा डेट निकाली है जहां पे फिजिकल फिटनेस ट्रेनिंग है, रिटन है, एडेप्टेबिलिटी टेस्ट वन है, एडेप्टेबिलिटी टेस्ट टू है। Viewers, defence aspirants, ex group के जितने स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं, एक चीज गौर करें, कोविड नाइनटीन सिचुएशन चल रही है, सेकेंड वेव ऑलरेडी आ रही है, दिल्ली में कंडीशंस खराब हो रही हैं, मुंबई में फिर से कंडीशंस खराब हो रही हैं। इसके चलते भारतीय वायुसेना ने एक फैसला, बहुत अहम फैसला लिया है कि एक दिन में लगभग 175 कैंडिडेट्स को ही वो स्क्रीन कर पाएंगे, यानी कि 10 से 13, 10, 11, 12, 13, 4 दिन में 175, 175, 175, 175, 175 गुणा 4, लगभग इतने ही स्टूडेंट्स होंगे। अब दिमाग में सवाल उठता है कि साहब सिर्फ 175 स्टूडेंट्स और यूपी अकेले में 71 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो कैसे होगा? उसका प्रोसेस ये है, एयरमैन सिलेक्शन सेंटर की वेबसाइट www.airmanselection.cdac.in पे 27 नवंबर 11 बजे से लेके 28 नवंबर शाम 5 बजे तक विंडो खुली रहेगी। इस दौरान जो जो स्टूडेंट रजिस्टर करना चाहता है वो वहां पे जाके रजिस्टर करेगा।
First come first serve basis है, जिसने पहले रजिस्टर कर लिया उसका एडमिट कार्ड तुरंत इशू हो जाएगा। मान लेते हैं कि जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को आना था उतनी सीट्स फुल हो गई, उसके बाद भी फॉर्म्स लोग भरे जा रहे हैं, तब क्या होगा? तब एयरफोर्स ट्वेल्थ के मार्क्स पे या डिप्लोमा के मार्क्स पे फिल्टर करेगा, उसका कट ऑफ निकालेगा और उस कट ऑफ के बेसिस पे आपको कॉल लेटर भेजेगा। माने पांच सीटें हैं और पंद्रह बच्चों ने फॉर्म भरा, अब पंद्रह बच्चों के पंद्रह बच्चों को नहीं बुलाया जाएगा। एयरफोर्स क्या करेगी, जिसका हाईएस्ट परसेंटेज है पहले उसको बुलाएंगे। हाईएस्ट परसेंटेज किसमें? फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में, तीन सब्जेक्ट्स में हाईएस्ट परसेंटेज जिसका होगा उसको पहले बुलाया जाएगा। एलिजिबिलिटी की बात करें तो एक्स ग्रुप की एलिजिबिलिटी बिल्कुल नहीं बदली है। टेन प्लस टू में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में पचास परसेंट और इंग्लिश में पचास परसेंट। जो डिप्लोमा होल्डर्स हैं, डिप्लोमा होल्डर्स याद रखें तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग की किसी भी ट्रेड में, चाहे वो मैकेनिकल हो, चाहे इलेक्ट्रिकल हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स हो, चाहे ऑटोमोबाइल हो, सीएस हो, कंप्यूटर साइंस या आईटी, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए विथ फिफ्टी परसेंट मार्क्स, पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए इन टोटल एंड पचास परसेंट इंग्लिश में। ये अगर आपकी एलिजिबिलिटी है तो आप एयरफोर्स एक्स ग्रुप का फॉर्म इंडियन एयरफोर्स की वेबसाइट पे जाके भर सकते हैं। जब आप इम्तिहान देने जाएंगे दस से तेरह दिसंबर और पंद्रह से अट्ठारह दिसंबर, आप सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाएंगे। स्कूल जो टीसी देता है, ट्रांसफर सर्टिफिकेट, अगर स्कूल के टीसी में डिस्ट्रिक्ट का नाम नहीं मेंशन है, मान लीजिए स्कूल का नाम लिख दिया केंद्रीय विद्यालय बस, और आगे कुछ नहीं लिखा डिस्ट्रिक्ट का नाम, उस केस में निवास प्रमाण पत्र बिल्कुल मत भूलिएगा। फौज को कैसे पता चलेगा कि आप एयरफोर्स, आप उत्तर प्रदेश के हैं कि आप मध्य प्रदेश के हैं, इसलिए निवास प्रमाण पत्र बहुत ज़रूरी है। एक्स ग्रुप की भर्ती ज़रूर है, बट नौकरी में कोई फ़र्क नहीं है। मिनिमम ट्वेंटी इयर्स का पीरियड है and extendable to fifty seven years of age. यानी कि ये मत सोचिएगा कि ये जी इस बार रैली भर्ती कर दी है तो ये कुछ और है, टेम्परेरी नौकरी है। नहीं साहब, कोई टेम्परेरी नौकरी नहीं है। मिनिमम ट्वेंटी इयर्स ऑफ सर्विस है, मैक्सिमम फिफ्टी सेवन ईयर्स है। Joint basic physical training Belgaum Karnataka में होगी। स्टाइपेंड मिलेगी चौदह हज़ार छः सौ और सैलरी है तैंतीस हज़ार एक सौ रुपये। जिस दिन आपका सारा प्रोसेस हो जाएगा उसी दिन आपका मेडिकल स्टार्ट हो जाएगा। मेडिकल के लिए जो हमने पहले भी वीडियोस बनाई हैं, ब्लड हेमोग्राम होगा, बायोकेमिस्ट्री होगा, एक्सरे होगा, ईसीजी होगा, यूरिन होगा, सारी चीज़ें होंगी।
अगर सीक्वेंस ऑफ एग्जामिनेशंस की बात करें तो इस बार सबसे पहले physical फिटनेस ट्रेनिंग है, जो 1600 मीटर की दौड़ है वो आपको ख़त्म करनी है साढ़े छः मिनट में। दस पुशअप्स मारने हैं, दस सिटअप्स मारने हैं और दस बीस स्क्वाट्स मारने हैं। जिनका physical फिटनेस ट्रेनिंग निकलेगा उनको फिर रिटन के लिए बुलाया जाएगा। उसी मिनट आधे घंटे के अंतर्गत रिटन टेस्ट पेपर हो जाएगा, ऑफलाइन होगा, कोई ऑनलाइन पेपर नहीं होगा। हर सही उत्तर के लिए प्लस वन, हर जो आंसर छोड़ दिया उसके लिए जीरो, हर नेगेटिव आंसर के लिए माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव। उसके बाद एडेप्टेबिलिटी टेस्ट वन और फिर adaptability test two. Dynamic factor test हटा दिया गया है। तो ये चार टेस्ट हैं जो आपके एयरफोर्स में आएंगे। व्यूअर्स, इसी चीज का आप लोगों को इंतजार था। मेरे पास Trishul Defence Academy में हमारे पास रोज के यूट्यूब चैनल पे पच्चीसों पचासों कमेंट्स हैं कि कब फॉर्म आ रहा है, कब फॉर्म आ रहा है, कब फॉर्म आ रहा है। डिले मत करिएगा। 27 नवंबर 11 बजे से लेके 28 नवंबर शाम 5 बजे तक अगले 10 दिन बहुत महत्वपूर्ण है। Trishul Defence Academy आप लोगों के लिए एक कोशिश कर रहा है कि आप जहां बैठे हो वहां बैठे पढ़ाई करते रहो। तो हमारा यूट्यूब चैनल पे हम लोग एक्स ग्रुप के वीडियोस आपके लिए ला रहे हैं, फॉलो करते रहिएगा। डे बाय डे उसमें ट्रिक्स निकालेंगे, डे बाय डे उसमें क्वेश्चंस देंगे, डे बाय डे आपकी प्रैक्टिस कराएंगे। बने रहिएगा त्रिशूल के साथ। Thank you, जय हिंद।